TradingView ने रिसेंटली बहुत सारे चेंजेस किए हैं, जहाँ पर उन्होंने बहुत सारे नए फीचर्स भी ऐड किए हैं, जिनमें से बहुत सारों के बारे में आपको मालूम नहीं है। तो हम इस वीडियो में ऐसे ही TradingView के Top 15 नए फीचर्स की बात करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले कुछ छोटे-छोटे फीचर्स की बात करते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि आपने अपने चार्ट में जो भी Drawings ड्रॉ की हुई है वो आपको इस टाइम फ्रेम में और इससे ऊपर वाले टाइम फ्रेम में दिखे, तो सबसे पहले आपको इन दोनों ड्राइंग को सिलेक्ट करना है और उसके बाद इन पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर विजिबिलिटी ऑन इंटरवल्स ऑप्शन में जाके current interval and above select करना है। और इसके बाद आपकी ये Drawings सिर्फ इस टाइम फ्रेम में और इससे ऊपर वाले टाइम फ्रेम में ही दिखेगी। अगर आप इससे नीचे वाले टाइम फ्रेम में जाएँगे तो वहाँ पे आपको ये ट्रेंड लाइन नहीं दिखेगी। ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि आपको ये लाइंस इस टाइम फ्रेम में और इससे नीचे वाले टाइम फ्रेम में दिखे, तो सबसे पहले इन दोनों लाइन को सिलेक्ट करिए और फिर विजिबिलिटी ऑन इंटरवल्स पे आके करंट इंटरवल एंड बिलो पे क्लिक कीजिए और अब आपको ये लाइंस सिर्फ इस टाइम फ्रेम में और इससे नीचे वाले टाइम फ्रेम में दिखेंगी, इससे ऊपर वाले टाइम फ्रेम में नहीं दिखेगी। अगर आप मल्टी टाइम फ्रेम ट्रेडिंग करते हैं तो आपके लिए फीचर बहुत काम का है। अब मेरे इस स्टॉक के अंदर रिसेंटली एक स्प्लिट हुआ है जहाँ पे ये शेयर की वैल्यू आधी हो गई है। अब ये स्प्लिट में TradingView ने इस स्टॉक का प्राइस तो अरेंज कर दिया है, पर आपने अपने चार्ट में जो पहले ट्रेंड लाइंस या बाकी टूल्स ड्रॉ किए हुए थे उसको इस नए प्राइस के अकॉर्डिंग Adjust नहीं किया है। और अब TradingView के नए फीचर को यूज करके आप वो एकदम क्विकली Adjust कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपनी सारी ड्राइंग सिलेक्ट करनी है, उसके बाद उन पर राइट क्लिक करना है और फिर सेटिंग में जाना है और फिर डिस्प्लेसमेंट में जाना है। अब क्योंकि मेरे इस शेयर का प्राइस आधा हुआ है तो यहाँ पे मैं डिवाइड का साइन डाल के 2 लिखूँगा ताकि मेरी ट्रेंड लाइन का प्राइस भी आधा हो जाए और उसके बाद ओके पे क्लिक करूँगा और आप देख रहे हैं कि मेरा चार्ट उसके अकॉर्डिंग Adjust हो गया है और उसके ऊपर की ड्राइंग भी उसके अकॉर्डिंग Adjust हो गई है। ये नया फीचर भी आपका बहुत सारा टाइम सेव कर सकता है। अब जनरली आपको TradingView में अपने टाइम एक्सिस पर डेट और टाइम दिख जाता है, पर अगर आप चाहते हैं कि ये आपको कौन सा डे है वो भी शो करे तो अब आप वो कर सकते हैं। आपको बस अपने चार्ट में खाली जगह पे जाके राइट क्लिक करना है और फिर चार्ट सेटिंग में जाना है और उसके बाद स्केल्स में आकर नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे Day of Wee लेबल पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके चार्ट में आपको डेट और टाइम के साथ डे भी शो करेगा। और ऐसे ही TradingView आपको चार्ट्स के अंदर 24 आवर फॉर्मेट में टाइम दिखाता है। अगर आप उसको 12 आवर फॉर्मेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, नीचे स्क्रॉल करके 24 आवर की बजाय 12 आवर सिलेक्ट कर लीजिए। अब आपको टाइम स्केल के ऊपर जो टाइम दिखेगा वो 12 आवर फॉर्मेट में होगा। अब अगर आपको अपने स्टॉक या इंडेक्स का प्राइस किसी और करेंसी में देखना हो तो आप वो भी कर सकते हैं। जैसे मैं देखना चाहता हूं कि निफ्टी इंडेक्स का प्राइस यूएस डॉलर में कितना है, तो उसके लिए मुझे इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे यूएसडी यानी यूएस डॉलर टाइप करना है और उसके बाद इसको सिलेक्ट करना है और अब मेरा चार्ट यूएस डॉलर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मुझे जो यहाँ प्राइस दिख रहा है ये निफ्टी का यूएस डॉलर प्राइस दिख रहा है। यही सेम चीज मैं किसी स्टॉक के साथ भी कर सकता हूँ। बाय डिफॉल्ट इसका प्राइस मुझे इंडियन रुपी में दिख रहा है। मैं इस ऑप्शन को यूज करके इसका प्राइस यूएस डॉलर में कन्वर्ट कर रहा हूं और अब मुझे इसका प्राइस यूएस डॉलर में दिख रहा है। इतना ही नहीं, अगर आप कमोडिटी ट्रेडिंग करते हो तो आप करेंसी के साथ उसका यूनिट भी चेंज कर सकते हो। अब जैसे by default Indian MCX market में गोल्ड का प्राइस डेसाग्राम के अकॉर्डिंग होता है। अगर मैं देखना चाहता हूं कि इस टाइम पे गोल्ड का प्राइस पर 10 किलोग्राम क्या चल रहा है तो मैं यहाँ पे ये ऑप्शन चूज करूंगा और मेरे पास पर 10 किलोग्राम का प्राइस यहाँ पे आ जाएगा। अगर मैं देखना चाहता हूं कि गोल्ड का प्राइस पर ग्राम क्या चल रहा है तो वो भी यहाँ पे आ जाएगा। अब इस कन्वर्जन प्रोसेस में एक छोटा सा इशू है। जब भी मुझे कोई चीज को कन्वर्ट करना हो तो मुझे करेंसी ऑप्शन में जाके उस करेंसी का नाम दोबारा से सर्च करना पड़ता है, पर यहाँ पे उसका भी सोल्यूशन है। जो करेंसी मैं फ्रीक्वेंटली यूज करता हूं मैं उसके आगे स्टार को क्लिक करूंगा तो अगली बार जब भी मैं करेंसी ऑप्शन को टिक करूंगा तो वो करेंसी टॉप पर आ जाएगी। ऐसे ही आप अपनी फेवरेट करेंसीज के आगे स्टार को टिक कर दीजिए और नेक्स्ट टाइम जब आप करेंसी कन्वर्जन के लिए जाएंगे तो आपको दोबारा से उसको सर्च नहीं करना पड़ेगा। यही सेम चीज आप यूनिट में भी कर सकते हैं। जो यूनिट आप सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज कर रहे हैं आप उनके आगे स्टार को टिक कर दीजिए और वो इस लिस्ट में टॉप पे आ जाएगी। अब आपने कभी ना कभी वॉल्यूम इंडिकेटर यूज किया होगा जो आपको ये दिखाता है कि उस पर्टिकुलर कैंडल के अंदर कितनी वॉल्यूम हुई है। अब TradingView ने इसी वॉल्यूम टूल का एक नया वर्जन भी लॉन्च किया है जिसको बोलते हैं 24 आवर्स क्यूमुलेटिव वॉल्यूम। ये इंडिकेटर आपको ये दिखाता है कि पिछले 24 घंटे में टोटल क्यूमुलेटिव वॉल्यूम कितनी है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस इंडिकेटर के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊं और बताऊं कि आप इस इंडिकेटर को कैसे कैसे यूज कर सकते हैं तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। और हाँ, मैंने इससे पहले एक इंडिकेटर के बारे में वीडियो बनाई थी जो कि दिखने में ऐसा है और जो आपको फायर्स प्लेटफॉर्म पे एकदम फ्री में मिलता है। मैं इस टूल को यूज करके निफ्टी में रिवर्सल प्ले करता हूं, तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन में डाल दूंगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। अब अगर आप अपनी ट्रेडिंग के लिए वॉल्यूम प्रोफाइल को यूज करते हैं तो आपको अगला फीचर तो बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है, जहां पर आप इनके पीरियोडिक वॉल्यूम प्रोफाइल ऑप्शन को यूज करके वॉल्यूम प्रोफाइल का कैलकुलेशन पीरियड अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वॉल्यूम प्रोफाइल पिछले 20 कैंडल्स के अकॉर्डिंग कैलकुलेट हो तो आप यहाँ 20 बार ऑप्शन सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक करेंगे और अब ये हर 20 बार्स के लिए एक सेपरेट वॉल्यूम प्रोफाइल क्रिएट कर देगा। ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि आपकी वॉल्यूम प्रोफाइल हर दो दिन के अकॉर्डिंग कैलकुलेट हो तो आप वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। ऐसे ही आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे नंबर ऑफ बार्स या number of days, weeks, month select कर सकते हैं। और इनफैक्ट आप इनके सेशन वॉल्यूम प्रोफाइल टूल को यूज करके टाइम वाइज वॉल्यूम प्रोफाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। बस आपको सेशन में जाके कस्टम सेलेक्ट करना है और यहाँ पे टाइम सेलेक्ट करना है। जैसे अगर मैं चाहता हूं कि मेरी वॉल्यूम प्रोफाइल सुबह मार्केट ओपन से लेकर सुबह 11 बजे के अकॉर्डिंग कैलकुलेट हो, तो मैं यहाँ वो टाइम चूज करूंगा और ओके पे क्लिक करूंगा और अब जो मेरी वॉल्यूम प्रोफाइल है वो इस टाइम के अकॉर्डिंग कैलकुलेट होगी। इतनी ज्यादा कस्टमाइजेशन वॉल्यूम प्रोफाइल के अंदर मैंने तो कभी नहीं देखी, तो मुझे तो ये फीचर बहुत अच्छा लगा। और अगर आप ऐसे मल्टी चार्ट लेआउट यूज करते हैं तो आपको अगला फीचर भी उतना ही अच्छा लगने वाला है, जहां पे अब आप चार्ट्स के साइज को चेंज कर सकते हो, जहां पे आप सबसे इंपॉर्टेंट चार्ट्स को बड़ा कर सकते हो और उससे कम इंपॉर्टेंट चार्ट को छोटा कर सकते हो। एंड बाय द वे, क्या मैंने आपको बताया कि अब आप मल्टीपल चार्ट लेआउट के अंदर डेटा रेंज को भी सिंक कर सकते हो। आपको बस लेआउट ऑप्शन में जाके डेटा रेंज को सिलेक्ट करना है और इसके बाद आप जब भी एक चार्ट के अंदर डेटा रेंज को चेंज करोगे, यानी चार्ट को जूम इन या जूम आउट करोगे, तो बाकी चार्ट्स के अंदर भी उसी के अकॉर्डिंग जूम इन और जूम आउट होता रहेगा। अगर आप एक मल्टी चार्ट ट्रेडर हो तो आपको ये फीचर भी बहुत अच्छा लगा होगा। और हाँ, अब आप अपने चार्ट्स में इमेजेस को भी ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको साइड बार में जाके इमेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी इमेज सेलेक्ट करनी है और उसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब आप इस इमेज को अपने चार्ट में जहां चाहे ऐड कर सकते हैं। पर मेरा फेवरेट फीचर इससे अगला है। मैं एक पर्सन को ट्विटर पे फॉलो करता हूं जिसका नाम है रोहित श्रीवास्तव। मैंने इनके बारे में सबसे पहले इस वीडियो में बात करी थी। अब इन्होंने अपने ट्विटर प्रोफाइल पर बहुत सारे पोस्ट किए हैं, तो मैं किसी भी पोस्ट पर क्लिक करूंगा, उस पोस्ट का लिंक कॉपी करूंगा और फिर अपने चार्ट में जाके कंट्रोल वी दबा दूंगा और इससे उनका ये ट्वीट चार्ट में कॉपी हो चुका है। और सबसे बेस्ट बात, ये ट्वीट उस कैंडल पे टैग हो चुका है जिस टाइम पे ये ट्वीट एक्चुअली हुआ था। और ऐसे ही मैंने इनका एक और ट्वीट भी कॉपी पेस्ट कर दिया है। ये फीचर यूज करके मैं देख सकता हूं कि जब इन्होंने ये पोस्ट किया था उसके बाद मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया। आप इस फीचर को अपने अकॉर्डिंग अलग-अलग तरीके से यूज कर सकते हो। एंड सबसे लास्ट में, क्या आपको मालूम है कि अब TradingView पर आपको एक स्टॉक की जो भी सबसे लेटेस्ट मेजर न्यूज आई है वो हाईलाइट होके दिखती है। आपको बस वो स्टॉक का चार्ट अपनी स्क्रीन पे लगाना है और यहाँ पर पर्पल कलर में उसकी लेटेस्ट न्यूज लिखी आ जाएगी। और हाँ, आप अब स्टॉक्स पर अपने पर्सनल नोट्स भी ऐड कर सकते हो, जैसे मैंने ये नोट यहाँ पे लिख दिया है। अब मैं ऐड पे क्लिक करूंगा तो ये नोट डेट के साथ ऐड हो जाएगा और साथ में मेरी वॉच लिस्ट में इसके सामने ये सिंबल भी बना आ जाएगा जो मुझे ये बताएगा कि मैंने यहाँ पे कोई नोट ऐड किया हुआ है। अगर मैं अपने ऐड किए हुए सभी नोट्स देखना चाहूं तो मैं इस ऑप्शन पे क्लिक करूंगा और मेरे सभी नोट्स यहाँ पे लिखे आ जाएंगे। तो ये थी हमारी TradingView के नए फीचर्स की लिस्ट। आपको ये वीडियो कैसी लगी और हमें अगली वीडियो किस बारे में बनानी चाहिए, आप दोनों ही चीजें मुझे नीचे कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही। Thank you so much and happy trading.